विधान सभा चुनाओं के लिए नामांकन पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है जिसके चलते अधिकांश प्रत्याशियों ने अपना नामांकन पत्र लिया इसके साथी दुरू कलेक्टेट परिसर में पूरी तरह से बेरिगेट लगा कर सभी छे विधान सभा प्रत् प्रत्याशियों के लिए नामंकन फार्म लेने की तैयार यां पूरी कर ली है जिसके चलते दुर्ग कलेक्टेट के पीछे माइनिंग विभाक में बने निरवाचन आफिस में प्रत्याशियों के लिए फार्म लेने की सुविधाएं की गई है आज पहले दिन बड़ी संख्य में पहुँचे सभी राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों सहीद शेत्री पार्टियों के प्रत्याशियों ने अपना नामंकन फॉर्म लिया पहले दिन पॉनी पसारी समाज के बैनर तले निर्दली प्रत्याशी विनोस सेन ने दुर्ग शहर से नामंकन पदर लिया तो वहीं अहिवारा विधान सफा से कॉंग्रेस पत्याशी निर्मल कोश्रे ने भी लिया वहीं ग्रिहमंती तामधर साहू के लिए केशव बंटी हर्मुक ने नामंकन पत्र लिया इसके साथ ही आमादमी पार्टी से दुर्ग शहर से डॉक्टर एस के अगरवाल और सुमित शर्मा और दुरुग रामिन से लक्ष्मी वर्मा और संजित विश्कर्मा ने अपने नाम के फॉर्म लिये इसको लेकर नामंकन पत्र लिने पहुंचे प्रत्याशियों ने मिडिया के बीच प्रतिक्रिया दी प्रत्री पार छेत्र की एक भी स्कूल में कोई शुधार नहीं है वहाँ पर कोई कॉलेज नहीं है हाश्पिटल की दसा बिगडी हुई है और इन सारी दसाओं को देखते हुए पौनी पशारी समाज चदेव चला गया है सभी पार्टियों से इसलिए पशारी समाज ने निर्नाए लिया कि हम अपना प्रत्यासित खड़ा करेंगे और पौनी पशारी समाज मिल करके विनोश्चेन को जिताएंगे और विधान सबा तक भेजेंगे प्रत्याशी के रूप में विधान सभा चुनाव लड़ने का मौका दिया है इस बार दुरुग ग्रामिन विधान सभा में जो जन्धन हित की डेर सारी समस्याइं हैं जो की हमारे आगे आने वाले गारेंटी पत्र में सामील होंगी उन सारी गारेंटी पत्र को देखने के वाद आप समझ जाएंगे कि जिस जमिनी इस तरपे हमने काम किया है जो जन्ता की सुख से विधाओं को और उनके हित में होने वाले सारे काम को ध्यान में रखते हुए बहुत से लोगों का कहा यह जाता है कि ग्रेह मंत्री जो है सामने है चुनाओं में तो ग्रेह मंत्री वो थे अभी फिला लेवे एक आम इंसान है और जैसा कि एक मैं प्रत्याशी हूं या फिर दुर्गरामिन विधान सभा के सारे 69 गाओं की बात हो इन सभी छेत्रों में जो उन्होंने काम किया उस काम के दम पर इस बार वोट मांगकर जंता से अपने जीत दर्ज करा कर दिखाए एक बार जाएं लोगों के बीच एक बार सीनातान के बोलें कि मैंने काम किया इस सारी जो बाते हैं जंता ने बहुत अच्छे से देख ली हैं लोगों ने बहुत अच्छे से समझा है कि इन्होंने किस हद तक भरष्टाचार की चरम सीमा को पार किया है इस बार जंताने पूरी तरह से कॉंगरेस हो या भाजपा दोनों को उखाड फिकने का एक हमारे हां के विदायक मौदे जो हैं एक दम निश्क्री हैं और पिछले समय से जो चुनाओं लड़ते आ रहा हैं मतलब उनके अलावा दुरुख सेहर में कोई चुनाओं लड़ने के लिए कोई नेता कॉंग्रेस का है ही नहीं और सबसे वड़ी बात है कि जितना भरष्ट किया था उस 15 साल के भष्टाचार को देखेंगे उसके तुलना में ये 5 साल के भष्टाचार को देखेंगे तो 15 साल का भष्टाचार फेल है जो 5 साल में भष्टाचार हुआ इस भष्टाचार को खतम करना ही में एक उद्देश है और सेकंड नमबर सबको स्वास्थ और कुल जनता खुद बोलती कि आप खली फॉर्म भरो सर जितानी जवाबदरी हमारी आमादी पार्टी पुरे दम खंसे पुरे 36 में चुनाव में भाग लेगी जहां तक दुर्ग शहर की बात है दुर्ग शहर में आप जान रहे हैं कि एक टोटली निश्क्रिय विधायक हमारे पास हैं और एक जो पार्टी जो डिकलेर कि इसको कोई जानता नहीं है इस बार हम लोग यहां पर जोड़ शोड़ से जुनाव लड़ेंगे हमारे लगातार सर्वे कारे जा रही है और हमें जबर्दस हैं मिल रहा है जंता का जबर्दस रिस्पांस मिल रहा है और वो बोल बोल भी पार्टी द्वारा उसे कोशिट किया गया है इसके विरोड में सारे कारकरताओं की आवाज बनकर मैंने भारती जंता हमारे वैशाली नगर विधान सभा में भारती जंता पार्टी से स्री रिकेस सेंजी को प्रत्याशी बनाये गया है जब सूची लीक हुई थी प सविकार करते हुए आज सभी कारेकरताओं की आवाज बनकर मेरे द्वारा भारती जनता पार्टी से द्वारा फॉर्म लिया गया है और हम सब ले बार बार मांग कि है केन्दरी पहले जो वैसाली नगर विधानसभा छेत्र है वहाँ पर जो कोसा नगर है कोहका है कुरूध है वो चारा गाथा और यादो बहुले छेत्र है और बहुत भारी संख्या में यादो समाज के लोग निवास करते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो हमारे स्वर्गी हेमचन यादो जी थे जब दुर्ग सहर विधानसभा से चुनाव लड़ते थे तो वैसाली नगर विधानसभा के यादो समाज को साथ ले करके वो कांग्रेस के दिगज नेता अरून बोरा के पिताश्री मोतिलाल बोरा